Hello everyone, welcome back my channel. आज हम बनाएंगे chai. Chai एक नॉर्मल सी चीज़ है जो सभी अपने अपने घरों में बनाते हैं, लेकिन आज हम जो chai बनाएंगे वो खांसी, गले, जुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके लिए हमने एक गिलास पानी ले लिया है। इसको हम गर्म होने के लिए रखेंगे और अब हम इसमें छोटा सा टुकड़ा अदरक का लेंगे, एक हरी इलायची लेंगे, एक लौंग फूल वाली और दो काली मिर्चें। इसको लेकर के हम कूट लेंगे और कूटने के बाद ही इस तरह से हमारा मसाला तैयार हो जाएगा। इसको हम इस उबलते हुए पानी में डालेंगे और पानी को थोड़ी देर तक उबालेंगे। एक मिनट के लिए पानी को उबाल लेंगे ताकि थोड़ा सा पानी कम हो जाए और जो मसालों का टेस्ट है वो सारा पानी के अंदर अच्छे से आ जाए। और वीडियो को पूरा देखना, आखिर तक देखना, क्योंकि वीडियो के लास्ट में हम एक सीक्रेट चीज़ इसमें डालेंगे जो हमारे बैठे हुए गले को बिल्कुल ठीक कर देता है। एक दो chai पीने के बाद ही हमारा गला ठीक हो जाता है और खांसी में, जुकाम में हमें बहुत ही फ़ायदा होता है। तो इस तरह से पानी में उबाल आ गया है। हम इसको सिम पे करके एक मिनट के लिए उबाल लेंगे। थोड़ी थोड़ी देर में इसको घुमाते रहें और पानी अच्छे से उबल जाए। थोड़ा सा इसमें पानी कम हो गया। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी पत्ती, chai की पत्ती। अपने हिसाब से कोई पत्ती तेज़ होती है, कोई कम तेज़ होती है, तो जैसी आपकी chai की पत्ती हो उसके हिसाब से आप डालें। और दो चम्मच चीनी डालेंगे। एक कप chai के लिए दो चम्मच चीनी काफ़ी होती है, लेकिन अगर आप कम ज़्यादा करना चाहें तो अपनी मर्ज़ी से अपने स्वाद के अनुसार कर सकते हैं। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए उबाल लेंगे। एक उबाल आने के बाद एक मिनट के लिए इसको सिम पर पका लेंगे ताकि chai की पत्ती अपना कलर अच्छे से इसमें छोड़ दे और मसालों के साथ इसका टेस्ट अच्छे से बैठ जाए। अब हम इसमें डालेंगे दूध। दूध अपने हिसाब से डाल लें जितना आपको पसंद हो। कुछ लोग पतली chai पीना पसंद करते हैं तो दूध थोड़ा कम डाल लीजिए। जो लोग गाढ़ी chai पीना पसंद करते हैं वो थोड़ा ज़्यादा डाल लीजिए।
मेन चीज़ हमें मसाले वाली चाय बनानी है। दूध अपने हिसाब से देख करके डाल के इसको अच्छे से हम दो तीन उबाल आने देंगे। वैसे चाय को ज़्यादा देर तक कहा जाता है कि नहीं उबालना चाहिए, लेकिन दूध डलने के बाद भी मसाले अच्छे से अपने स्वाद को इसमें छोड़ें तो उसके लिए हमें दो तीन उबाल इसमें लाने ज़रूरी हैं। और एक दो तीन उबाल आने के बाद, पहले उबाल के बाद इसको थोड़ी देर सिम पे कर दें। आधी मिनट के लिए इसको सिम पे करके पका लें और उसके बाद इसको एक दो उबाल ऊपर नीचे करके दे लें। तो चाय में उबाल आ गया है और वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि लास्ट में हम एक सीक्रेट चीज़, सीक्रेट मसाला अभी और इसमें डालेंगे। अब हमने चाय को छानना है। हम अपने हिसाब से अपने कप को लेंगे, ऐसे घुमा घुमा के इसको एक दो उबाले दे लेंगे। तो इतना काफ़ी है। चाय में उबाल आ गया है, हमारी चाय बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको कप में छान लेंगे और छानते वक्त छलनी को कप से थोड़ा सा ऊपर रखेंगे तो चाय में अच्छा झाग बन जाता है। जैसे चाय वालों की चाय में झाग बना होता है उस तरह से। और चाय का कलर भी देखो बहुत अच्छा आया है। तो चाय को छानने के बाद अब हमारा अगला स्टेप आएगा, अगला ज़रूरी काम। चाय हमारी बिल्कुल तैयार है, झाग वाली चाय, बहुत ही प्यारा कलर आया है और इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है चाय की। इसमें जो मसाले हमने डाले हैं उन सभी की खुशबू बहुत अच्छी आई है। तो आप इसको एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना। चाय पीने से, एक दो चाय पीने से ही आपको बड़ा ही आराम मिलेगा। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है जो मैं आपको बता रही हूँ। अब ये है सीक्रेट। सीक्रेट क्या है? काला नमक। ये हमने इसमें थोड़ा सा काला नमक मिलाया है। इससे हमारा गला एकदम सही हो जाता है। जैसे कई बार गला बैठ जाता है तो वो चीज़ इससे ठीक हो जाती है। तो हमारी मसाले वाली चाय, नमक वाली मसाले वाली चाय एकदम तैयार है। इसको आप एंजॉय कीजिए और अपनी खांसी, सर्दी और गले ख़राब को ठीक कीजिए। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।